लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बिहार की सियासी तापमान हाई है, लेकिन इन सब के बीच सिर्फ एक ही नाम गूंज रहा है, वो है kk pathak. या यूँ कह लें कि बिहार में इन दिनों यहाँ के राजनेताओं से भी चर्चा ज़्यादा है बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak की। kk pathak इन दिनों अपने नए नए फरमानों की वजह से सुर्खियों में हैं। हाल ही में रक्षाबंधन की स्वीकृत छुट्टी को जब रद्द कर दिया गया तो शिक्षकों ने इसका जोर शोर से विरोध किया। छुट्टियों में कटौती का विरोध शिक्षक संघों के द्वारा किया गया और आंदोलन की तैयारी शुरू कर दी गई। इस बीच शिक्षा विभाग ने सरकारी स्कूलों की छुट्टियों में कटौती का आदेश वापस ले लिया, लेकिन अभी भी kk pathak ने नरमी नहीं बरतने के संकेत दिए हैं। स्कूलों में छुट्टी को लेकर हो रही समस्या के बारे में जिक्र करने वाला एक पत्र जारी हुआ है। शिक्षा विभाग की ओर से जारी एक पत्र में लिखा गया है कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के तहत प्राथमिक विद्यालयों में कम से कम 200 दिन और मध्य विद्यालयों में कम से कम 220 दिन की पढ़ाई कराने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। ऐसे में शिक्षा विभाग भी प्रतिबद्ध है कि राज्य के इन स्कूलों में कम से कम 220 दिन क्लास चले। बताया गया कि 1 जुलाई 2023 से स्कूलों का सतत मॉनिटरिंग शिक्षा विभाग के द्वारा किया जा रहा है। ये काम पहले नहीं होता था। आज लगभग चालीस हजार स्कूलों का निरीक्षण रोज हो रहा है, जिससे हम कहने की स्थिति में हैं कि वास्तविक रूप से स्कूल कितने दिन खुल रहे हैं और कितने दिन बंद रह रहे हैं। इससे पहले जब ये व्यवस्था नहीं थी तो जिला शिक्षा पदाधिकारी केवल घोषित या आकस्मिक अवकाश के आधार पर यह गणना करते थे कि कुल कितने कार्य दिवस में स्कूल में पढ़ाई हुई। पत्र के माध्यम से बताया गया कि जब से मॉनिटरिंग करवाई जा रही है तो यह पता चला है कि कई अघोषित अवकाश भी स्थानीय प्रशासन के द्वारा स्थानीय कारणों की वजह से दे दिए गए। इतना ही नहीं, कई स्कूल बिना किसी अवकाश के ही स्थानीय कारणों से बंद रहा और वहां पढ़ाई नहीं हुई। kk pathak ने शिक्षा विभाग की मुख्य समस्या घोषित अवकाश नहीं बल्कि अघोषित अवकाश को बताया है। बताया कि ऐसे अवकाश की जानकारी मुख्यालय ही नहीं बल्कि जिला शिक्षा पदाधिकारी को भी नहीं हो पाती थी। मॉनिटरिंग व्यवस्था मजबूत की गई तो कई चौंकाने वाले तथ्य सामने आए। बेवजह स्कूलों को बंद रखने की बात भी सामने आई है, जिनमें कुल छः कारणों को चिन्हित किया गया है, जिसमें पहला है बाढ़ की वजह से स्कूलों में पानी लगना, दूसरा शीतलहर की वजह से स्कूल बंद करना, तीसरा गणतंत्र दिवस, स्वतंत्र दिवस या अन्य विधि व्यवस्था संबंधित पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति के कारण स्कूलों में पुलिसकर्मियों के ठहरने की वजह से, चौथा लू के कारण स्कूल बंद रखना, पांचवा श्रावणी मेले में स्कूलों में कांवरियों को रुकने की व्यवस्था करके महीने भर पठन पाठन बाधित करना, छठा विभिन्न प्रकार की परीक्षा की वजह से स्कूल और शिक्षक दोनों का इस्तेमाल करना। बताते चले कि kk pathak ने 6 सितंबर को शिक्षा विभाग का सचिवालय खुला रखने का निर्देश दिया था। सभी डीओ और बीओ ऑफिस भी खुले रखे गए, जबकि स्कूलों को बंद रखा गया। अवकाश को लेकर kk pathak सख्त दिख रहे हैं। kk pathak ने सभी जिला पदाधिकारियों से कहा है कि वे दफ्तर आएं और अपना काम करें।
हाल ही में घोषित अवकाश तालिका को शिक्षा विभाग ने तत्काल प्रभाव से रद्द कर दिया था। जब इसका विरोध हुआ तो इसे एक बार फिर से प्रभावी किया गया और रद्द करने वाले आदेश को वापस ले लिया गया। बता दें कि रक्षाबंधन के ठीक पहले शिक्षा विभाग ने संशोधित तालिका जारी कर दिया था, जिसमें राखी समेत परंपरागत अवकाशों में कटौती कर दी गई थी। शिक्षक संघों ने इसके खिलाफ आपत्ति दर्ज कराई थी और आंदोलन की तैयारी में जुट गए थे। शिक्षा विभाग का तर्क प्राथमिक स्कूलों में कम से कम 200 दिन व कक्षा एक से आठ तक में कम से कम 220 दिन कार्य दिवस के रूप में बोला है। विभाग का कहना था कि इस हिसाब से स्कूल नहीं लग रहे हैं, इसीलिए अवकाश में कटौती करना पड़े। हालांकि अब आगे क्या होता है ये तो देखने वाली बात होगी। फिलहाल बने रहे Media Darshan के साथ। अगर ये खबर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये खबर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।